Hello friends, welcome to our YouTube channel law wallet. मैं एडवोकेट प्रवीण सिंघल आज आपको बताऊंगा कि Covid epass कैसे लेते हैं और ये Covid epass किन के लिए जरूरी है। ये उन लोगों के लिए जरूरी है जिनकी एक्टिविटीज, इनकी ऑफिस, शॉप, Factories को अलाउ किया गया है काम करने के लिए विद इफेक्ट फ्रॉम अप्रैल ट्वेंटी। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले आप जल्दी से हमारा YouTube channel law wallet subscribe कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को समझने के लिए आपको एंड तक इसे देखना होगा और पूरी इंफॉर्मेशन देखने के बाद आप अपना epass खुद ही अप्लाई कर सकते हैं और अपना और अपने एम्प्लॉयज का भी epass आप ही को अप्लाई करना होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। इस Covid epass सिस्टम में आपको अपने लिए और अपने एम्प्लॉयज के लिए epass जनरेट करना है। इस epass सिस्टम को में आपको एक सीएसवी फाइल जनरेट करनी है, बनानी है और इस सीएसवी फाइल का क्या टेम्पलेट रहेगा इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। और इसमें आप अपने सारे एम्प्लॉयज की डिटेल डालेंगे और इससे पहले आपने क्या करना है, अपना एक एडमिन अपॉइंट करना है। हर ऑर्गेनाइजेशन को जो एडमिन अपॉइंट करे, आप अपॉइंट करेंगे, उसने इस लिंक पर जाना है और इस लिंक में जाके अपना रजिस्ट्रेशन करना है। ये सारा काम ऑनलाइन हो रहा है, लेकिन आपको एक एप्लीकेशन नोड, स्टेट Nodal Officer को देनी है। अब आपका स्टेट Nodal Officer कौन होगा, इसकी भी डिटेल हम आपको इस वीडियो में बता रहे हैं। तो आपने क्या करना है, अपने रेलेवेंट स्टेट Nodal Officer को एक रिटर्न एप्लीकेशन देनी है और रिटर्न एप्लीकेशन के बाद जो Nodal Officer है वो आपके साथ डिस्कस कर सकता है और एग्री कर सकता है कि वो आपको ई, आपको epass दे। इसके लिए वो क्या करेगा, वो एक लिंक आपके ऑर्गेनाइजेशन के नाम पर भेजेगा और उस लिंक में जाकर आप अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। तो ये लिंक आपके सामने है। लिंक जब आप डालेंगे उस लिंक की डिटेल, तो आपके सामने ये स्क्रीन खुलकर आ जाएगी। आपने जो आपका एडमिन है वो क्या करेगा, वो इसमें रजिस्ट्रेशन डिटेल्स डालेगा, अपना ऑर्गेनाइजेशन का ईमेल आईडी डालेगा और रजिस्टर के ऊपर क्लिक कर देगा। और जब वो रजिस्टर के ऊपर क्लिक करेगा तो उसके बाद क्या होगा कि एक ओटीपी जनरेट होगा और ओटीपी जनरेट के करने का मीन्स ओटीपी आएगा आपके ईमेल आईडी पर और ईमेल आईडी पर जो ओटीपी अगर वो यहाँ पर आप डालते हैं तो आपका आपकी तरफ से रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। तो अब ये बॉल चली गई, मीन्स आपका रजिस्ट्रेशन जो चला गया है फॉर अप्रूवल अप्रूविंग अथॉरिटी के पास। अब अप्रूविंग अथॉरिटी उसे एक्सेप्ट भी कर सकती है और रिजेक्ट भी। अगर अप्रूविंग अथॉरिटी आपकी एप्लीकेशन को एक्सेप्ट कर लेती है तो आपको क्या करना है, उसके बाद लॉग इन करना है। जो ईमेल आईडी आपने दिया था और पासवर्ड दिया था उसमें आपने क्या करना है, लॉग इन कर लेना है। लॉग इन करने के बाद आपने जो सीएसवी फ़ाइल है वो आपने अपलोड करनी है और उसका टेम्पलेट क्या है? First name, last name, mobile number, validity date, partner company और वैलिड लोकेशन। आपको ये सारी डिटेल डालनी है और इस वैलिडेशन की आपको आपके स्क्रीन पर है कि कितने कितने मैक्सिमम करेक्टर हो सकते हैं। तो ये जितने करेक्टर्स हैं मैक्सिमम उतनी लिमिट तक आप सीएसवी फ़ाइल में अपनी इंफॉर्मेशन डालेंगे और इसके बाद आप क्या करेंगे, लॉगिन करने के बाद आपके पास ये स्क्रीन आएगी क्रिएट रिक्वेस्ट। इस क्रिएट रिक्वेस्ट पर क्लिक करेंगे। क्रिएट रिक्वेस्ट करने के बाद आप या तो टेम्पलेट वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं सीएसवी फ़ाइल का, और हमने भी आपको दिखा दिया है, और इस फ़ाइल को आप अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद आपने क्या करना है, इसमें मैक्सिमम जो सीएसवी फ़ाइल बना रहे हैं इसमें मैक्सिमम 5000 कॉन्टैक्ट्स एक बार में अपलोड हो सकते हैं, जैसे कि आपकी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं सामने लिखा हुआ है। तो इसके बाद एप्लीकेंट ये सारी इंफॉर्मेशन फिल करेगा, कितने लोग चाहिए उसको, और उसके बाद अगर ये एप्लीकेशन अप्रूव हो जाती है तो जो एडमिन है, ऑर्गेनाइजेशन एडमिन, उसके ईमेल पर ये सारी डिटेल आ जाएँगी कि किस किस को पास epass मिल गया है। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक भी आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो अब ये जो पास मिलेगा उसका मीन्स एक हम ग्लिम्स आपको दिखा रहे हैं, इस तरह का पास होगा और इसको आपने डिस्ट्रीब्यूट कर देना है अपने एम्प्लॉयज के पास और इंडिविजुअल एम्प्लॉयज को भी एक एसएमएस मिल जाएगा। और ये एसएमएस लेकर जो एम्प्लॉय अगर रोड पर है, वो ऑर्गेनाइजेशन जा रहा है, ऑर्गेनाइजेशन से वापस आ रहा है, तो अगर रास्ते में कोई अथॉरिटी उसे चेक करने के लिए रोकती है तो वो अथॉरिटी इस एसएमएस को चेक करेगी और वो अथॉरिटी भी एक एसएमएस डालकर ये चेक कर सकती है कि ये epass जो वो पर्सन कैरी कर रहा है वो वैलिड है या नहीं। तो फ्रेंड्स, ये आपकी स्क्रीन पर जो Nodal Officers हैं ऑल स्टेट्स और Union territories के वो दिए हुए हैं। इसको हम स्क्रॉल डाउन कर रहे हैं, आप इसकी डिटेल यहाँ पर ले सकते हैं। और अगर आपको इसकी पीडीएफ फॉर्मेट चाहिए तो हम अपने Telegram Channel पर इसका पीडीएफ फॉर्मेट भी डाल देंगे, आप वहाँ पर इस वहाँ जाकर इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और Telegram Channel का हम डिटेल अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। प्लस जिस लिंक को आपको क्लिक करना है और जहाँ पर आपने epass बनवाना है उसको डिस्क्रिप उसको भी हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। और अगर आपने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे यूट्यूब वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए और शेयर करिए, जिससे कि ज्यादा से ज्यादा लोग इसको बेनिफिट उठा सके। Thank you.